दोस्तो सुदर्सन चक्र पौराणिक काल का ऐसा अस्त्र जो विरोधी के हर वार को विफल कर देता था ऐसा अस्त्र जो अभेद था और अपना कार्य पूरा करने के बाद ही वापस आता था तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कृष्ण जी के बाद सुदर्सन चक्र का क्या हुआ और अब सुदर्सन चक्र कहा है दर्सल सुदर्सन चक्र भगवान विश्णू का अस्त्र था और इसे उनके ही अवतार धारन कर सकते थे ये अस्त्र एक साथ कई कारे कर सकता था इसके निर्मान के पीछे भी कई अलग-अलग मान्यताएं हमारे पुराणों में आपको मिल जाएंगी सिव पुराण के अनुसार सुदर्सन चक्र का निर्मान भगवान सिव ने किया था और इसे भगवान विश्णू को सिष्टी संचालन के कारे के लिए दिया था अन्य पुराणों में भी बताया गया है कि सुदर्सन चक्र का निर्मान विश्व कर्माने किया था सूर्य की अभेद राक से उन्होंने तीन चीजों का निर्मान किया पुस्पक वीमान, तिर्सूल और सुदर्सन चक्र जबकि रिगवेद में सुदर्सन चक्र का वर्णन अलगी तरह से किया गया है इसमें सुदर्सन चक्र को समय का चक्र बताया गया है जो उसमें समय को भी बान सकता था, सुदर्शन चक्र से ही भगवान विश्णू ने माता सती के पार्थीर सरीर के 51 हिस्से किये थे, महा भारत काल में भी सुदर्शन चक्र से ही सिसु पाल का वद किया था, महा भारत में जब अर्जुन ने जैवरत को सूर्य ढलने से पहले मारने का वचन लिया, तब स्री किष्ण ने सुदर्सन चक्र से ही सूर्य को ढख लिया था, लेकिन इसके बाद सुदर्सन चक्र का कोई वनन नहीं मिलता, आखिर जब स्री किष्ण ने देत्याग की तब सुदर्सन चक्र का क्या हुआ, इसका जवाब हमें भविष्य पुराण में मिलता है जिसमें बताया गया है कि सुदर्शन चक्र को भगवान विश्णु या उनके अवतार के सिवा कोई नहीं धर्ण कर सकता और नहीं कोई चला सकता है जब स्रीकिष्ण ने दे त्याग की तब सुदर्शन चक्र भी वहीं पृत्वी में समा गया और भविश्य में जब कलकिये अवतार धर्ती पर जनम लेंगे तब वो सुदर्शन चक्र को दोबारा पृत्वी के गर्व से ग्रहन करेंगे कल्यूक के अंत के समय जब बुराई अपने चरम पर होगी तब भगवान परसुराम और हनुमान जी कलकिये अवतार के साथ आएंगे और उन्हें प्रसिक्षन देंगे तब युद्ध में कलकिये अवतार सुदर्शन चक्र को धर्ण कर उसका उपयोग करेंगे जिससे वो अंत कर देंगे परंतु अगर हम रिगवेद में बताए सुदर्शन चक्र का वरणन देखें तो सुदर्शन चक्र ऐसा अस्त्र नहीं था जैसा हम समझते हैं उसमें बताया गया है सुदर्शन चक्र समय के चकर को कहा गया है इसी का इस्तमाल भगवान विश्णू करते हैं समय के अंतराल का उपयोग कर वो किसी भी विरोधी को सक्ति हीन कर देते हैं महाभारत में भी जब स्रीकिष्ण ने अर्जुन को विराट रूप दिखाया था तब सुदर्सन्चक्र के इस्तमाल से समय को रोक दिया था तब रुके हुए समय में ही स्रीकिष्ण ने अर्जुन को भागवत गीता का पूरा ज्यान दिया था अगर हम रिग्वेद के ज्यान से समझें तो सुदर्सन्चक्र कोई भौतिक अस्तर था ही नहीं जो कोई देख या धरन कर सके ये सिष्टी के संचालक भगवान विश्णु का अभेद गुण है जो उनके और उनके अवतारों के साथ रहेगा दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि हमारी वीडियो आपको समय पर मिलती रहें